Hello everyone, welcome to next part of class 11th history और हम चैप्टर 5 पे नोमेडिक एम्पायर पे। और यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं कि जो मंगोल्स का हाल चंगेज़ खान जी के बाद क्या होता है। अब जो हम जो मंगोल का एक्सपेंशन है वो चंगेज़ खान की डेथ के बाद दो फेसेस में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट फेज जो ऑलमोस्ट 1236 से 42 के बीच में रहा था, जहाँ पे जो मेजर गेन्स थे, जो मेजर उनकी जीत थी, वो थे रशियन स्टेपीज, बलघर, काई, पोलैंड और हंगरी। और सेकंड फेज में क्या क्या आ जाता है जो कि 1255 से 1300 के बीच में था, चाइना का कंक्वेस्ट, ईरान, इराक, सीरिया, इन सब का कंक्वेस्ट हुआ था। अब जो मंगोल मिलिट्री फोर्सेस थी उनके अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए थे, बट 1203 के बाद ये चेंजेस काफ़ी सारे होने शुरू हो गए थे। अब 1260s के बाद इनका थोड़ा सा डिक्लाइनेशन शुरू हो गया था, बहुत हल्का सा, पर फिर भी जैसे अगर हम बात करें वियाना की या इसके बियॉन्ड की, जैसे कि यूरोप हो गया, इजिप्ट हो गया, ये अभी भी मंगोल फोर्सेस के कब्जे में था। अब ये सारी चीज़ें क्या चलती जा रही थी कि एक तरफ तो इनका जो राज था बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा था, बट कुछ कुछ ऐसी जगहें थी जहाँ पे इनका असर थोड़ा सा ख़त्म होता जा रहा था, बट ओवरऑल हम कह सकते हैं कि एक्सपेंशन बहुत ही बड़े लेवल पे आ सकता था। अगर हम टू फेसेट्स की बात करें तो फर्स्ट क्या था, जो कॉन्सिक्वेंसेस था। अब देखिए, हम पिछले भी चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं, अब इसी भी चैप्टर में देख रहे हैं कि किसी भी साम्राज्य का नाश बाहर वाले नहीं करते, किसी भी साम्राज्य का नाश घर वाले करते हैं। अगर हम किसी और से लड़ाई कर रहे हैं तो हमारी पूरी फैमिली और स्ट्रांग होती है, हमारा पूरा ग्रुप स्ट्रांग होता है, लेकिन अगर हम आपस में ही झगड़े करने लगते हैं तो हमारा जो ग्रुप होता है ना वो टूटने लगता है। और चंगेज़ खान जी का क्या मानना था, उनका ये मानना था कि सब लोग एक साथ रहने चाहिए। लेकिन अगर हम यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस की बात करें तो जो मंगोल फैमिली के डिसेंडेंट्स थे, जैसे कि जोची और ओगोदई, उन्होंने उनके बीच में थोड़े बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स जो होते थे वो होने शुरू हो गए थे, इंटरनल पॉलिटिक्स उनके बीच में चलनी शुरू हो गई थी। अब उनका इंटरेस्ट क्या था कि ऑब्वियस सी बात है उनको सब पे तो रूल करना ही था, बट वो क्या चाहते थे कि उनकी जो आपस में क्या हुआ था, एक पॉलिटिक्स होनी शुरू हो गई थी कि इतने सारे लोग मिलके क्यों रूल करें, जो ज़्यादा पावरफुल है वो रूल करें। तो इस चक्कर में थोड़ा थोड़ा इनका डिक्लाइनेशन शुरू हो गया था। अब जो उनका डिफीट और इंक्रीजिंग प्रीऑक्यूपेशन विद चाइना था, जिसकी वजह से वेस्टर्न एक्सपेंशन जो था उनका एंड हो गया, क्योंकि एक तो इंटरनल पॉलिटिक्स रीज़न था, दूसरा चाइना पे उनका जो अटैक था वो बहुत ज़्यादा प्री प्लान्ड नहीं था, उसमें बहुत ज़्यादा क्या हो रही थी, छोटी मोटी प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई थी। छोटी मोटी प्रॉब्लम थी पर बहुत सारी थी।
तो इसकी वजह से इंटरनली कॉन्फ्लिक्ट्स होने शुरू हो गए उनके बीच में और एक साइड से जो इनका एक्सपेंशन था वो स्टॉप हो चुका था। अब नेक्स्ट सेक्शन में क्या डिस्कस हुआ था कि कौन से फैक्टर्स थे जिन्होंने प्रोग्रेस में हेल्प करी थी। लाइक एक साइड तो प्रोग्रेस नहीं हुआ था बट जहाँ पे प्रोग्रेस हुआ था तो क्या क्या फैक्टर्स थे जिन्होंने इतने एक्सट्रीम प्रोग्रेस में हेल्प करी थी। अब अगर हम बात करें यहाँ पे social, political and military organisation की, तो मंगोल्स के बीच में बहुत सारे जो ऐसे नोमैडिक सोसाइटीज़ थी जिनके अंदर ऐसा नहीं था कि एक ही ग्रुप के लोग हैं, उनके अंदर बहुत सारे ग्रुप के लोग थे, जो हम पहले भी देख चुके थे कि चंगेज़ खान ने क्या करा था कि उन्होंने किसी एक कम्युनिटी पे कोई बिलीव नहीं किया, ना ही किसी एक रिलीजन पे, ना ही किसी एक कलर पे। उनका क्या था कि अगर कोई नोमैडिक है तो वो मेरा अपना है। और वहाँ पे वो लोग इतने ज़्यादा इस चीज़ को लेके अग्री थे कि सारे के सारे अडल्ट मेल जो थे, जब भी आर्म फोर्सेस में उनकी ज़रूरत होती थी वो तुरंत वहाँ पे चले जाते थे। जो यूनिफिकेशन था, यानी कि एक हो जाना था डिफरेंट मंगोल ट्राइब्स का, इसकी वजह से ही चंगेज़ खान की आर्मी जो थी ना, वो शुरू तो बहुत छोटी सी हुई थी, लेकिन जो धीरे धीरे इनका यूनिफिकेशन होते होते ये बहुत ही बेहतरीन आर्मी बन गई थी। मतलब यहाँ पे जो लोग थे ना, होमोजीनियस नहीं थे, होमोजीनियस मतलब एक जैसे नहीं थे, हेट्रोजीनियस मास ऑफ पीपल था, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग थे और ये सारे एक साथ बड़े खुश रहते थे। खुश इन द सेंस एक साथ वर्क कर रहे थे ये। इसमें तुर्की उइगर्स थे और उसके अलावा लाइक अगर आप ये देखें तो इन्होंने जो तुर्की उइगर्स थे, जो अपने ही किंग्स थे, अपने ही लोग थे, उनको ही हराने में मदद करी थी, क्योंकि अपना किंग तो तब अच्छा लगेगा ना जब वो आपके लिए कुछ करेगा। तो इस तरीके से उनकी जीत जो थी वो होना शुरू हो गई थी। चंगेज़ खान का वर्क बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिक था। उन्होंने जो ओल्ड ट्राइब्स थी उसमें क्या होता था, जैसे सेना की टुकड़ी हुआ करती थी या जो ट्राइब में एक जगह पे लोग रह रहे हैं तो वो किसी भी फ्रैक्शंस में रहते थे, बट इन्होंने क्या करा, उस चीज़ को चेंज किया। उन्होंने कहा इस डिवीज़न को या तो टेंस, हंड्रेड्स, थाउजेंड्स में करो, और जो सबसे बड़ी जो ट्रूप हुआ करती थी वो दस हज़ार सोल्जर्स की हुआ करती थी। तो उन्होंने क्या करा कि इनको ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया और जो इस बात को नहीं मानता था उसको बहुत ज़्यादा हार्श पनिशमेंट्स दी जाती थी। जो लार्जेस्ट यूनिट ऑफ सोल्जर थी अप्रॉक्सीमेटली दस हज़ार सोल्जर्स की, जिसको वो तुमन बोला करते थे, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग थे, डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल थे। ऐसा नहीं था एक ही ट्राइब थी, एक ही क्लैंस के लोग थे, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स के लोग थे जो एक साथ एक ही ग्रुप में मिलके वर्क करते थे। तो उन्होंने पुराने सिस्टम को क्या कर दिया था, यहाँ पे तोड़ दिया था और एक नया सिस्टम लेके आए थे। अब जो नई मिलिट्री कंटिजेंस थी, इसमें क्या हुआ कि जो उसके चार बेटे थे, उन चार बेटों को चार अलग-अलग जगहों पे <clears throat> वर्क करना था, रूल करना था। जो एक लाइक नए बैंड की अगर हम बात करें तो जो चंगेज़ खान है वो क्या करते थे कि जो भी उनके बढ़िया लोग होते थे, लाइक जो उनके लिए अच्छा काम करते थे, उनको वो सम्मानित करते थे अपने ब्लड ब्रदर्स कह के, यानी कि ये मेरा सगा भाई है। और उसके अलावा स्पेशल रैंकिंग्स देते थे और जो उनके स्लेव्स वगैरह होते थे, उन स्लेव्स इन द सेंस वो स्लेवरी में बिलीव नहीं करते थे, जो उनके यहाँ जो वर्क कर रहे थे तो उनको भी वो एक अच्छी रैंकिंग दिया करते थे, ताकि उनका क्लोज रिलेशनशिप शो हो उनके मास्टर के साथ, जिससे वो और भी अच्छे तरीके से वर्क करें। उनका क्या था कि ठीक है जी, आप मालिक नौकर में काम करा सकते हो, लेकिन रिश्तों में जो काम होंगे ना वो बहुत ही बेहतरीन होंगे। आप अपने सगे भाई बहनों के लिए उतना कर जाते हो जितना शायद आप किसी और के लिए कभी ना करो। अपने आप माता पिता के लिए उतना कर जाते हो जितना आप शायद किसी और के लिए ना करो। तो वो चीज़ उनके अंदर थी कि रिश्ते बना लो ताकि धोखा देने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगे, क्योंकि अपनों को धोखा देने में बहुत मेहनत, बहुत ही ज़्यादा हिम्मत लगती है। और इतनी हिम्मत किसी की और होती नहीं थी भाई कि चंगेज़ खान से कौन पंगा ले, दोस्त बन के रह रहे, भाई बन के रह रहे, बहुत अच्छी बात है, इससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं। अब नई हेरार जो हिरार्की थी उसमें चंगेज़ खान ने क्या करा, असाइन कर दी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने चार सन्स को, और चार डिफरेंट जगह की जो सारी राजनीति वगैरह थी उन्होंने उन चारों को ट्रांसफ़र कर दी। अब अगर हम बात करें एल्डेस्ट सन जो था जिसका नाम जोची था, उसने रिसीव किया रशियन स्टेपीज में। सेकंड सन जो चगताई था उसने क्या रिसीव किया, उसने ट्रांसोशियन जो स्टेपीज थी वो करी। और उसके अलावा जो चंगेज़ खान का तीसरा बेटा था ओदो ओगोदई, जो आ, उन सब में सबसे बहादुर था। तो चंगेज़ खान क्या बिलीव करते थे या क्या इंडिकेट किया करते थे कि वो ही उनको सक्सीड करेगा और ग्रेट खान जो है उनके बाद वही बनेगा। और उनको क्या मिला था, उनको मिला था जी काराकोरम को कैपिटल बना के उन्होंने एक एरिया जो था वो जीता था। जो यंगेस्ट सन था तोलोई था, उनको एंसेस्ट्रल लैंड्स मिले थे मंगोलिया के। अब जो चंगेज़ खान थे इन्होंने बहुत अच्छे से इन सब बच्चों को ट्रेन कर रखा था कि वो किस तरीके से सब चीज़ पे रूल करेंगे, और उनका एक यही मानना था कि फैमिली हमेशा मिल के रहनी चाहिए। इसलिए उन्होंने क्या करा था कि एक तरीके से जो उन सब की मेन मीटिंग्स हुआ करेगी, जो असेंबली हुआ करेगी, वो एक ही जगह पे हुआ करे करेगी, और उस जगह को बोला क्या करते थे, असेंबली ऑफ चीफशियंस या फिर क्विरल तईस, जिसके अंदर जो भी डिसीजन थे फैमिली से, स्टेट से या सीजन से related, campaigns, distribution of plunder, partial land succession, वो सब कलेक्टिवली लिए जाते थे। वो डिसीजन ऐसा नहीं था कि कोई एक अकेला बंदा ले रहा था, वो ग्रुप में लिए जाते थे। देखिए ये चंगेज़ खान का फैमिली ट्री है। अब देखिए जो ये चंगेज़ खान है, इनकी शक्ल ऐसी नहीं थी, माना जाता है कि इनकी शक्ल कोई भी नहीं जानता कैसी थी। सो ये इनका फैमिली ट्री है, डायनेस्टिक ट्री, ये देख सकते हैं आप।
अब जो चंगेज़ खान थे उन्होंने क्या करा कि उन्होंने डेवलपमेंट भी बहुत किया था। उन्होंने एक रैपिड कोरियर सिस्टम चलाया था जिसने डिफरेंट एरियाज़ को क्या करा था, एक दूसरे से कनेक्ट कर दिया था। और उसके अलावा जो चंगेज़ खान के साथ जो भी लोग जुड़े हुए थे वो इतना बिलीव करते थे उन पे कि जो पैस्टरलिस्ट वगैरह हुआ करते थे वो अपना जो भी उनका काम था उसका वन अपॉन टेंथ ऑलरेडी उनको दे दिया करते थे, उसको कुबको टैक्स करते थे और ये बड़ी खुशी से दिया करते थे क्योंकि उन्हें पता था इस टैक्स के बदले उनको जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं ना वो बहुत ही मल्टीपल होके मिल रहे हैं, मल्टीपल टाइम्स मिल रहे हैं। और जो कुरियर सिस्टम था चंगेज़ खान की डेथ के बाद और भी ज़्यादा रिलायबिलिटी और भी ज़्यादा स्पीड के साथ बढ़ा था, जिसकी वजह से जो ग्रेट खान्स थे उनको उनका जो डेवलपमेंट वगैरह था वो आ, इस चीज़ पे मतलब लोगों को क्या लग रहा था, हाँ ठीक है ये लोग भी डेवलपमेंट में हेल्प कर रहे हैं। अब जो कंकर्ड पीपल थे जिनको चंगेज़ खान जीता करते थे वो बहुत ज़्यादा हैप्पी नहीं थे उनसे, अपने नोमैडिक मास्टर से। क्यों नहीं थे भाई? क्योंकि अ, अगर आपका आपके शहर में आके आपकी जगह पे आके कोई और आपको रूल कर रहा है तो एक तो सबसे पहले आपका एग्रीकल्चरल लैंड वेस्ट हुआ, उसके बाद आपका ट्रेड डिस्ट्रॉय हुआ, हैंडीक्राफ्ट डिस्ट्रॉय हुआ, और उसके अलावा बहुत सारे लाइक हज़ारों लाखों पीपल जो थे वो मर जाया करते थे, बहुत सारे लोग एनस्लेव्ड भी हो जाया करते थे। और इनफैक्ट जो सारी क्लास के पीपल थे, ऐसा नहीं था कि एलीट्स ही या सिर्फ गरीब लोग ही इससे इफेक्ट होते थे, सब लोग इस पे इफेक्ट हुआ, इससे इफेक्ट हुआ करते थे। इनफैक्ट एक ऐसी घटना है जो मान लो आप एक जगह है जहाँ पे जो अंडरग्राउंड कैनाल्स थे उनकी ठीक से सफाई ही नहीं हुई कई दिनों तक, जिसकी वजह से अंदर ही अंदर वो जो था कुछ कूड़ा वगैरह कचरा वगैरह इकट्ठा हो गया था, जिसकी वजह से इकोलॉजिकल डिवास्टेशन हो गया खुरासन में, जो कभी रिकवर ही नहीं हो पाया था। सो, ऐसा नहीं था कि वो उस चीज़ को उस एरिया को जीत के उसका बहुत ध्यान रख रहे थे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिनमें ध्यान नहीं रखा जाता था और वो उस एरिया का नाश हो जाता था। इसलिए ऑब्वियस सी बात है कि वो पीपल उसको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते थे और बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि वो उसकी रिस्पेक्ट भी किया करते थे, पर हाँ ज़बरदस्ती वाली रिस्पेक्ट थी कि हाँ डर बहुत था, खौफ बहुत था चंगेज़ भाई साहब का। देखिए हो हो हा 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 हो हो हा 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 हो हो हा हा हा। अच्छा नहीं डरे, चलो कोई बात नहीं, फिर भी इनका खौफ जो था बहुत ज़्यादा था। सो, इस पार्ट को यहीं तक रखते हैं और आप सबसे मिलेंगे अगले पार्ट में। Meet you all in my next video. Thank you so much. हा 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 हा।